नमस्कार साथियों, केंद्र सरकार ने Kuno National Park में और अन्य निर्दिष्ट क्षेत्र में चीता परिचय परियोजना की निगरानी के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है, जिसका नाम है चीता टास्क फोर्स। तो इस वीडियो में हम चीता टास्क फोर्स के बारे में जानेंगे डिटेल में, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये हमारा सोशल मीडिया है जहां आप फॉलो और सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहला पॉइंट है, केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान के साथ साथ अन्य निर्दिष्ट क्षेत्रों में जहां चीतों को पेश किया जा सकता है में चीता परिचय परियोजना की निगरानी के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है। तो सबसे पहला पॉइंट तो यहाँ पे ये बन रहा है कि कूनो जो Kuno National Park है वो कहाँ पे है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि वो कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में है। और देखिए उनकी निगरानी के लिए जो भी चीता हैं और तो उनकी निगरानी के लिए क्या किया गया है, एक टास्क फोर्स का गठन किया गया है। किसका गठन किया गया है, एक टास्क फोर्स का गठन किया गया है, जो अभी हम स्टार्टिंग में इंट्रो में ही बताए थे। तो आइए उससे जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट है, चीता टास्क फोर्स के कामकाज को राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा सुगम बनाया जाएगा। यानी कि इसको आसान और अच्छा से किसके द्वारा बनाया जाएगा, तो जो बाघ संरक्षण प्राधिकरण है ना, जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, उसके द्वारा इसको सुगम बनाया जाएगा, ठीक है। और यह टास्क फोर्स दो साल की अवधि के लिए चालू रहेगी। मतलब जब इसको बनाया गया है तो ये कब तक काम करेगी, दो साल तक के लिए काम करेगी, ठीक है, ये टास्क फोर्स। नेक्स्ट पॉइंट है, टास्क फोर्स द्वारा तय किए जाने पर चीता परिचय क्षेत्रों का नियमित रूप से दौरा करने के लिए एक उपसमिति नियुक्त करने का अधिकार है। और ये जो टास्क फोर्स है, तो देखिए अब इनको बनाया गया तो जो क्षेत्र में नियमित रूप से दौरा किया जाएगा तभी तो पता चलेगा कि हाँ चीता सही से है या नहीं। तो उनके लिए क्या किया जाएगा, एक उप समिति का नियुक्ति करने का भी अधिकार है इन टास्क फोर्स के पास, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखें तो नेक्स्ट पॉइंट है, यह पूरे क्षेत्र की सुरक्षा स्थिति और निगरानी भी करेगा। यानी कि जो भी वहाँ के एरिया है, जितना क्षेत्र है, उसका क्या करेगा, सुरक्षा का जिम्मेदारी इनका है और निगरानी भी करेगा, ठीक है। जहाँ चीता घूमेगा और इन क्षेत्रों में निर्धारित प्रोटोकॉल के लिए वन और पशु चिकित्सा अधिकारी के पालन की निगरानी करेगा। यानी कि जहाँ जहाँ चीता घूमेगा वो सारे एरिया को सुरक्षा और निगरानी के प्रदान कर किया जाएगा किसके द्वारा, तो ये जो task force cheetah task force गठन किया गया है उनके द्वारा, ठीक है। और जो भी वहाँ के वन और पशु चिकित्सक अधिकारी हैं उनके निगरानी का पालन भी करना है इन लोगों के द्वारा, जो टास्क फोर्स में मेंबर होंगे उनके द्वारा, ठीक है। यह चीता के समग्र स्वास्थ्य, व्यवहार और रख रखाव की स्थिति के आधार पर भारत में चीता के परिचय पर सिफारिशें प्रदान करेंगी। यानी कि ये जो टीम है वो क्या करेगी, ये जो टास्क फोर्स, यानी कि चीता के जो स्वास्थ्य है उसका व्यवहार, उसको का रख रखाव, यानी कि जो भी कंडीशन है उसके आधार पे वो क्या करेगी, भारत में जो भी चीता का परिचय है उसके सिफारिश को प्रदान किया जाएगा इन टास्क फोर्स द्वारा।
नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट है, यह Kuno National Park के किनारे के क्षेत्र और अन्य संरक्षित क्षेत्रों में पर्यटन के बुनियादी ढांचों के विकास पर सिफारिश प्रदान करेगी। यानी कि जो Kuno National Park है और उसके आसपास के जो भी क्षेत्र हैं, ठीक है, जो संरक्षित क्षेत्र हैं, तो उनके बुनियादी के ढांचे को ये क्या करेंगी, तैयार करेगी और जो भी सिफारिश है वो इनके द्वारा प्रदान किया जाएगा, ठीक है। किनके द्वारा, तो जो चीता टास्क फोर्स के मेंबर हो गए उनके द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट है, यह इको पर्यटन प्रयासों के नियमों नियमन पर भी सुझाव देगी और जो भी इको पर्यटन प्रयास है उसके नियम पर इनके द्वारा सजेशन भी दिया जाएगा। ये सजेस्ट करेंगे कि क्या क्या इनका नियमन है। यह चीता मित्रों, देखिए चीता मित्र यहाँ पे एक टर्म आया है तो हम इसको भी जानेंगे डिटेल में कि आखिर ये चीता मित्र क्या है, ठीक है। और स्थानीय समुदाय के साथ चीतों के संरक्षण में उनकी जागरूकता और भागीदारी का आकलन करने के लिए नियमित रूप से बातचीत करेगा। यानी कि जो चीता मित्र है उनके साथ मिलकर जो आसपास के समुदाय है यानी कम्युनिटी है उनके साथ जो चीता को संरक्षण यानी कि चीता को बचा कैसे करना है उसकी जागरूकता के मतलब भागीदारी भी इनको सौंप दिया गया है, ठीक है। तो नियमित रूप से इस पर बातचीत होते रहेगा, आसपास के लोगों को बताया जाएगा कि चीता को कैसे संरक्षण संरक्षित किया जाएगा, ये सारी चीज़ें इनके द्वारा किया जाएगा। तो आइए जानते हैं कि आखिर चीता मित्र कौन है, ठीक है। चीता मित्र का भी हम बात कर रहे थे, तो चीता मित्र आखिर है कौन? तो देखिए, चीता मित्र आसपास के गाँवों के समुदायों के बीच समुदायों के बीच चीता के बारे में जागरूकता बढ़ाने और उनके और चीता के बीच संभावित संघर्ष को कम करने में शामिल होंगे। यानी कि जो जो चीता मित्र हैं वो क्या है, आसपास के गांव के जो समुदाय हैं उनके बीच में क्या करेगी, जागरूकता बढ़ाएगी। इस उद्देश्य के लिए वन अधिकारियों द्वारा इक्यावन गांवों के 400 से अधिक चीता मित्रों को प्रशिक्षित किया गया है। यानी कि जो भी फॉरेस्ट ऑफिसर हैं उनके द्वारा क्या किया गया है, मतलब लगभग इक्यावन गांव हैं और इक्यावन इक्यावन गांव से 400 लोगों को चयनित करके उनको ट्रेनिंग दिया गया है कि चीता चीता से रिलेटेड जो भी ट्रेनिंग दिया होता है उनको प्रोवाइड किया गया है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि चीता मित्र कौन है और चीता टास्क फोर्स के बारे में। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त हुआ। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो thanks for watching, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। जय हिंद।